बिहार के स्वास्थ्य मंत्री Mangal pandey इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आज प्रधानमंत्री ने कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों से कोरोना पर बात की, बिहार के मुख्यमंत्री nitish Kumar से भी बात की, आप भी बैठक में मौजूद थे। क्या कुछ बातें हुई बिहार में कोरोना की रोकथाम को लेकर?
नहीं, अभी तक जो कोरोना के उपाय किए गए हैं और जिस प्रकार से बिहार ने पूरे ने पूरे कोरोना पर नियंत्रण किया है आ, उसकी प्रशंसा भी हुई और हम सब लोगों ने पूरी व्यवस्था की जानकारी भी दी कि किस प्रकार से आज यहाँ टेस्टिंग हो रही है और जो पूरा रिकवरी रेट है वो किस तरीके से बहुत बेहतर है। आ, सारी व्यवस्थाएं बहुत चुस्त दुरुस्त हैं। हम लोग लगातार जांच को कंटिन्यू कर रहे हैं और आ, आ, कभी भी किसी भी स्तर पे पूरी तरीके से हम मुस्तैद रहें, इसकी पूरी मॉनिटरिंग राज्य के स्तर पे भी और जिला के स्तर पे भी हो रहा है।
एक सवाल सामने आ रहा है कि 97.25% जो बिहार का रिकवरी रेट है देश में सबसे ज़्यादा है। इसके साथ ही जो एक्टिव कोरोना केसेस हों या पर मिलियन जो केसेस हों वो सबसे कम है बिहार का। इसके पीछे आपको क्या वजह लगती है?
नहीं, आपके प्रश्न को मैं समझ नहीं पा रहा हूँ।
जो जो एक्टिव केसेस हैं बिहार में या फिर जो पर मिलियन जो केसेस मिलने की संख्या है वो बाकी राज्यों के मुकाबले जो नेशनल एवरेज है उसके मुकाबले बहुत कम है।
नहीं, ठीक, आपने ठीक कहा। अभी जो हमारे पास कुल एक्टिव केस है वो लगभग सवा इक्यावन सौ है और जो पर मिलियन आपने जांच की बात कही तो पर मिलियन जांच भी हमारा सबसे बेहतर है। तो स्वाभाविक रूप से पूरी टीम जो है वो बहुत योजनाबद्ध तरीके से काम कर रही है और उसका एक रोड मैप पूरा हम लोगों ने बनाया है कि किस तरीके से पूरी व्यवस्थाओं को बेहतर रखना है और जो रोड मैप बना है उसकी रेगुलर मॉनिटरिंग ही इसका मूल मंत्र है कि इन सारी चीज़ों को हम बेहतर करने में सफल हुए हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि अभी तक जितने जांच हुए हैं बिहार में उसमें से 12 परसेंट RTPCR और बाकी एंटीजन टेस्ट है। एंटीजन टेस्ट को बहुत रिलायबल नहीं माना जाता और केंद्र ने भी राज्य से RTPCR की संख्या बढ़ाने की मांग की है, तो इसको किस तरीके से देख रहे हैं आप?
नहीं, आप इसको यदि राष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में, क्योंकि सारे आंकड़ों को आपको राष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में देखना पड़ेगा, तो विभिन्न राज्यों के जब आंकड़े देखेंगे तो आपको ये ध्यान में आएगा कि जो विभिन्न राज्यों के RTPCR के प्रतिशत की स्थिति है, बिहार भी वही है।
नहीं, लेकिन 46 या 47 परसेंट RTPCR नेशनल एवरेज है।
मैंने कहा कि आप एक बार आंकड़े को जब देखेंगे राष्ट्रीय स्तर पे राज्यों की जो RTPCR के जांच का है, तो बिहार भी लगभग वहीं खड़ा है।
दस दिनों का हाई अलर्ट जारी किया गया है बिहार के सभी जिलों में, इसके पीछे की वजह?
नहीं, अलर्ट पे हम हमेशा हैं। मैंने कहा कि पिछले तीन चार महीने से लगातार अलर्ट पे रह के राज्य सरकार का स्वास्थ्य विभाग काम कर रहा है और स्वास्थ्य महकमे का कोई अधिकारी नहीं जानता है कि शनिवार रविवार क्या होता है और कोई व्रत त्यौहार क्या होता है। हमारे चिकित्सक चिकित्सा कर्मी से लेके जो अधिकारी हैं, दिन रात परिश्रम पूर्वक काम कर रहे हैं और उसी का परिणाम है कि आज बिहार के अंदर हम कोरोना को नियंत्रित करने में सफल हुए हैं।
कहा गया कि छठ की वजह से जो लोग आए थे बिहार वापस अपने घरों पर और, और जो अब वापस जा रहे हैं, इससे कोरोना फैलने का खतरा ज़्यादा है।
नहीं देखिए, इससे तो बहुत बड़ी ज़्यादा संख्या उस वक्त आई थी जब बिहार के हमारे रहने वाले लोग बाहर से राज्य के अंदर आए, तो वो बड़ी संख्या थी। तो जब उस वक्त स्थिति को हमने नियंत्रित कर लिया तो स्वाभाविक रूप से अभी भी हम उसको नियंत्रित करने में सफल रहेंगे।
तो जाहिर सी बात है कि देश के बाकी राज्यों के मुकाबले में फ़िलहाल आंकड़ों के आधार पर बिहार काफ़ी बेहतर स्थिति में है। स्वास्थ्य मंत्री Mangal pandey ने यह दावा किया कि आज प्रधानमंत्री के साथ बैठक में भी किस तरीके से बिहार में कोरोना की रोकथाम पर और बेहतर काम किया जा सकता है, इसकी बात हुई। साथ ही साथ बिहार के प्रयासों की चर्चा भी हुई और तारीफ भी हुई। उत्कर्ष कुमार सिंह, Bihar Tak, पटना।